हेलो डियर स्टूडेंट्स वी वर डिस्कुसिंग चैप्टर एटोमिक स्ट्रक्चर एंड आज हम लुक वेव के बारे में पढ़ेगी पीटा सबसे पहली बात वेव क्या होती है इट इसे मेथड ओफ ट्रांसफर ओफ एनरजी विदाओट ट्रांसफर ओफ मेंटर कि मेंटर इनर्जी को ट्रांसपर करने की चोब ऐनर क्या होती तो तुम पॉल सकता हूं हमेंग इस को मेसी如果 पूल्सपर वफ ट्रांसफर ऑफ एनरजी तो नाट्सपर ओफ ूफ एनरजी विदाओट ट्रांसपर ओफ कि विदाउड ट्रांट्सपर ओफ मेंठर को इनर्जी को ट्रांसपर करने की वर्म को क्या बोल देखा वह मानद हो यहांसा इह जो सूर्स मेरी सज्ब्रेट interpretation ओ और दिरित डाईरेक्शन ओफ प्रोपोगेट में मीर आगे अपर सकाथ água के अंडर मेरे जाएगा hazard इस तरीके से सब्सक्राइब लोगते हैं मैक्सिमम मिनिमम हाइट वाला पॉइंट ऊपर इसको बोलेगे ट्रफ तो यह एक वेड़ है और हाइट उफ क्रेस्ट को में क्या बहुता हुआ एमपलिटूड या फिर बोर दो कि क्रस्ट की हाइट कितनी ज्यादा है इसको क्या बोलेंगे एंपली टूल तो बेटा वेव के लिए कुछ टॉंस होती है सबसे बहुरी ट्रमेंड क्या मताई कि एंपली टूल एंपली टूल क्या होता है वेटा हाइट ओफ हाइट ओफ क्रेश्ट और डेप्थ ओफ इसके बाद सेकेंड ट्रम जो होती है वोती है वेव लेंद्ध वेव लेंद्ध का हम लोग जनरली लेंड़ा से करते हैं वेव लेंद्ध क्या होती है बहुत सिंपल सी बात है दो कंजिकेटिव बिल्कुत पास वाली क्रस्ट के बीच में डिस्टेंस को क्या बोल लेंगे बैटा वेव लेंद्ध या फिर दो कंजिकेटिव ट्रफ के बीच में डिस्टेंस को भी क्या बोल सकते है बैटा वेव लेंद्ध बोल सकते दो प्रॉक्तिके मकार दिस्टेंस बीच मरम ब this time between two कंजिकेटिव GitHub लगा ता तू कंजिकेटिव करे श्टिक। कि सब्सक्राइब कर Completely डेवेव लैंद्ध इने डिस्टैंस ट्रैफर कर लेंद्ध अ कृप्धिए तो मैं बूलूँआ कि एक और इसका फिर यहां से स्टार्ट जीरो से और दुबारा से जीरो पर पर ही आ जाए यहीं प्याज़ जाए प्याइब और जब एक वेवलेंथ वेवने ट्रेव ने तर ली है तो इसका एक प्रिट हो गया इसकी एक पीरिड इसका एक कंप्लीट हो बिटेश के पाइब थर्ड तो ट्रम आती है वह हो गी टाइम पिरिड को अब अब हाइं पिरिड को कैपिटल टी से भी पर जैंड करेंगे क्या होता है कि एक उसेलेशन करने के लिए मतलब एक वेव लैंग ट्रेवल करने के लिए कितना टाइम लगाया इसको हौं क्या हो करने में कि तना टाइम लगाए अब देखू बेटा टी क्या है टाइम पिरियड यह अब बोल रहा हूं कि टाइम पिरिड क्या है बेटा कि एक लैमडा डिस्टेंस ट्रमें कि तना टाइम लगा अब टाइम का फॉर्मुला क्या होता है टाइम इस इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन स्पीड तो यहां पर सी क्या इपटाइट इस पीड ओफ वेव कर रही है तो यह तो यह ताइम पिरेट और वेव मैंच में रिलेशन आ गया कि इसके बाद फॉर्स ट्रम होती है गया से फ्रीकेंसी काफी इपर्टेंट करेंगे चोंडों करेंगी च्ख शकेंड वेडो तैकरण की होन परकि इस ता इंद आपके प्रीक्वेंशी मसला प्रीमा बोल सकता हूं कि नंबर ओस्टिलेशन्स नंबर ओस्टिलेशन्स नंबर ओस्टिलेशन्स ट्रेवल डाइव इन यूनिट टाइम की एक सेकिंड के अंदर वेल है किसीर संस्टिलेशन्स कंपलीट करती अब देखो गेटा टाइम पिरेड क्या होता है कि कितना टाइम लगा एक और चीडियोस कंपलीट करने के लीगे तो अध्याँ गूल सकता हूं कि की ऑसे लेसेंशन्स इन टी टाइम पूरल और नब रॉब ऑफ और उसिलेशन इन वब टाई इसी चीज़ को मैं क्या बोलता हूँ फ्रीक्वेंसी इस इक्वार्ट वन अपूं टी इस इंपला हूँ लेव्युज विसका मतलत क्या जाएगा विजी क्वल डू टू सी अपून लेव्य। कि यूनिट लैंथ में कितनी वेवलेंथ आई इसको आप गया वोलेंगे वेव नंबर या फिर कितने ओसी लेशन संप्लीट हो गई तो मैं बोग रहता हूं कि नंबर ओसी लेशन से इन यूनिट लेंद इस वार क्या है यूनिट लेंद हम लोगों लिए इसको वोलेंगे वेव नंबर अब यह बताओ बैटा कि तो वेव नंबर विल इक्वल टू वन अपोन लेंडा यह वेव नंबर का फोरूल लाओगा वेव लेंद का इनवर्स मित्क लेंडा स्टेंश के इंदर मतलब की वेव लैनस डिस्टेंश के इंदर कि लेंजिट-ंकर कुत्म लेंदा तो इसका मतरा भी यह है कि वान यॉनीटि डिस्टैंस के ‍पनी डिस्तैंस में कितने ओसी शिएशनश होंगेए unre мел अ् भी यह ओसी शियसनश हहों उसीको में क्यों प Запेटें आप साँ guilty मेरा अधें आदेर नंबर अगें dar है था पिट नेक्स्ट टोपिक इस प्यक्ट पूर्ष पेक्ट प्रक्र में हमें हमें बताता हैं कि किसी भी एक टम से अगर हम एनर्जी का ठ्राव कि सचन्द तो एक टम के अंदर से बिटा कौन कौन सी वेवलेंट उसके अंदर रहा पूंदे को टो इप ऐन सब्सक्रक्राइब कोई सिग्यां किया कि आर्स एंट से मेश्ञारी और लेटा स्ट वाहिए दो टाइब के स्पेक्ट्रम होते हैं फिर्स्ट इज एमिस्ट्रम क्या होता देखो माले कम मेरे पास कोई भी एक्टम है सबसे पहले उसने हीट को एब्जोर्ब कर लिया और उसके जो इलेक्ट्रोंस थे अटम की वह हाईर लेवल के इंदर कोच गें अब वह हाईर लेवल के अंदर पहुच चुके हैं उसके बाद हमने उसको अलग रख दिया दीरे दीरे जो इलेक्ट्रोंस थे थे वह पिस आएंगे लोवर लेवल के अंदर एनरजी को बाहर ठोड़ते जाहेंगे और जिस एनरजी की वेवलेंद को उन्होंने बाहर ठोड़ सब्सक्राइब एमिट किया तो हम उस स्पेक्ट्रम को बोलेंगे एमिशन स्पेक्ट्रम पहले एंट्रजी को एब्सेंड करेंगे और फिर धीरे धीरे एक्ट्रोंस से लोवर एनरजी मैं आएगे और साथ शाथ में डिफ्रेंट वेवलेंद्स की रेडियेसिंज को बनेगा उनको क्या हो लगे एमिस्षन स्पेक्ट्र माले तौन वे पास यह एक्टम है यह एक्टम का न्यूग लिए और यह यह इंर्ची लेवल के अंपर और जब एक्टम इस हाइर एनर्जी लियाव से निच्छे वाली में आएगा तो कुछ एनर्जी भाहर छोड़ देगा इस वेवलेंद कौन नोट कर लेंगे फिर उसके बाद और नोवर में आएगा तो फिर से कुछ एनर्जी को छोड़ देगा तो यह जो डिफ्रे आफर्च के होता है एक्टम एप्जोबस एनर्जी और टेक्स एनर्जी टेक्स हीट एनर्जी एनर्जी एक्टक मेंद गादेटर्ण एक्टरोंज को टूँ गोज तुँ और एनर्जी लेवल्स एइनर्जी लेवल और एलक्त्रोंज हाईर एनर्जी लेवल्स में चलेगे उसके बाद जब वह वापीस निच्छे आँगे ग्राउंड स्टेट में तो is theby जिस निच्छे आएंगे ग्राउंड स्टेट के अंदर तो डिफ्रेंड वेवलेंट के एनर्जी को एमिट करेंगे और इसी spectrum को क्या बलोना? Emission spectrum. So, मैं बोलता हम, all coming back, all coming back to ground state, all coming back to ground state, they emit emit radiations of different wavelengths, radiations of of different wavelengths. और बेटा, ये तो different wavelengths प्राप्त हुई हमें, ये नी सब कौम क्या बलेंगे, emission spectrum. So, this is called, this collection of wavelengths, this group of wavelengths, wavelength is called, emission, second type of spectrum is absorption spectrum, absorption spectrum क्या होता है, कि atom के अंदर जो electron होता है, वो lower level के अंदर होगा. हमने इसको कुछ wavelength की radiation इसके उपर पड़ी, तो बेटा, wavelength की radiation इसके उपर पड़ी, तो ये कहा चला जाएगा, इसको energy में तो ये higher level में जाएगा, कब जाएगा, जब इसने energy ले ली, accept कर ली, और फिर दुबारा से इसके उपर कोई radiation इसके उपर पड़ी, lambda 2 wavelength की, तो ये कहाँ चला जाएगा, बेटा, और higher level में, तो इस बार ये energy को absorb कर रहा है, बेटा, lower से higher level में जाएगा तो इस spectra को मैं क्या बोल लूँँगा, absorption spectra, जब ये energy radiation को emit करेगा, तो क्या बोल मुणा emission spectra, तो मैं बोल सकता हूँ, electrons, jump from lower level of energy to higher level lower level of energy to higher level and absorbs wave and absorbs radiations of radiation of different wavelength different wavelength बेटा, इस spectrum को क्या बोलेंगे, absorption spectrum, अब जनरली देखो बेटा, emission और absorption spectrum में से, किसको हम generally prefer करते हैं, किसको पढ़ना आफान होता है, बेटा, emission spectrum को पढ़ना आफान होता है, क्यों आफान होता है, बेखो, हम energy supply कर रहे हैं, मार्णों absorption spectrum की बात करूँगा, हम atom को energy supply कर रहे हैं, यहाँ पर ground state के अंदर atom था, और बिल्कुल fixed energy की, wave length मैं इस पर डालूँगा, लेंडावन की तो ही atom higher level के अंदर जाएगा, अगर इससे जादा में कर दिया, इससे कम ने कर दिया, तो मैंटा, proper मेरे पास spectrum नहीं बनेगा, या फिर अगर मैंने इसको simply heat कर दिया, तो heat करने मैं मुझे नहीं बता लगी है, कि इसने किस energy कीवे radiation को absorb किया है, या इससे higher level में पहुच गया है, या उससे भी higher level में पहुच गया है, मैं कुछ भी इसके बारे में नहीं बोल पाऊंगा, तो absorption spectrum को पढ़ना मुझे रहे, लेकिन एक बार मैंने atom को heat कर दिया काफी सारा, और उसके electrons को higher level में पहुचा दिया, उसके बार मैंने atom को रख दिया, तो बिल्कुल fix है कि atom सबसे पहले जो atom के electrons है, वो higher से उससे lower में आएगे, उससे lower से उससे next level में, और इस तरीके से करते करते, अपनी ground state में पहुच जाएंगे electrons, तो मेरे पास एक proper spectrum बन के आएगा, जिसको मैं क्या बहुआँगा emission spectrum, तो उसको पढ़ना easy है, as compared to absorption spectrum, तो इसलिए emission spectrum काउम लोग prefer करते हैं, पेटा, next spectrum है electromagnetic spectrum, तो सबसे पहले यह देख लेते हैं कि इलेक्ट्रो मैनेटिक वेवज क्या होती है, पेटा, ऐसी वेवज, जिनके साथ electric field और magnetic field जिसके साथ propagate करें, उन वेवज को हम क्या बोल लेंगे, electromagnetic waves, तो मैं बोल करता हूं कि वेवज, which travels with, which travels with electric field, and magnetic field, and magnetic field, along with it, इसके साथ electric field और magnetic field भी travel कर रहे हैं, along with it, तो ऐसी वेवज को मैं कहा होती हूं हूं, electromagnetic waves, और पेटा, इलेक्ट्रिक फिल्ड और magnetic field कि इस तरीके से travel कर सकते हैं, करते हैं इस वेवज के साथ, और इस डारेक्ट्रिक्षन के अंदर मेरी wave travel कर रहे हैं, propagate कर रहे हैं, आगी की तरह बढ़रिया, उस डारेक्ट्रिक्षन से पर्पेडिकुलर जोन्हों ही, यह एलेक्ट्रिक फिल्ड और magnetic field, ट्रैवल करेंगे, एलेक्ट्रिक फिल्ड देखो, and perpendicular to perpendicular to to direction of propagation direction of propagation of wave and also and also perpendicular to each other मैं क्या कहना चाहरा हूँ बेटा कि मालो मेरी वेव जो है वो इस डारेक्शन में यह जो एक्स एक्सीज है इस डारेक्शन में क्या कर रही है बेटा प्रूपोगेट कर रही है यहां से स्टार्ट हुई है और पेटा जो इसके साथ मैं क्या कर रहा हूँ कि इलेक्टरिक फिल्ड और मैंगेटिक फिल्ड भी ट्रेवल करेंगी तो पटा इलेक्ट्रिक फिल्ड की जो वेव बनेगी हो कैसे बनेगी यह आगे प्रूपोगेट कर रही है उससे पर्पेंडिकुलर क्या चलेगी यह इलेक्टिक फिल्ट वाली देव चलेगे कर गा दिवर को घरत चलेंगे सब्सक्पánति कर दो Gibbs कि तरीक्रिक जोंगी सबुम्त कर नमें इस वेव की डारेक्शन की वेव की प्रोपोगेशन की डारेक्शन से पर्पेंडिकुलर होंगी साथ में इलेक्ट्रिक फिल्ड और मेंटिक फिल्ड एक दूसरी से क्या होंगी पर्पेंडिकुलर डारेक्शन में होंगी कि मालगो जो इलेक्ट्रिक फिल्ड की जो वेव है व तो जो मेगनेटिक फिल्ड की वियर होगी वो जैड एक्सीज के अंदर की अलोन प्रोपोगेट करेंगी